स्वागत है आप सभी साथियों का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती अड़सठ सौ का जब से ऑर्डर आया है, कुछ नई पॉलिसी को लेकर के चर्चा चल रही है। नौकरियाँ किसी की नहीं जाएंगी, इस पर भी बातचीत करेंगे, क्या है प्रक्रिया वो भी बताएंगे। इसके बाद एक पक्ष जो है धरना प्रदर्शन के लिए बैठ चुका है, धरना प्रदर्शन के लिए आह्वान कर दिया गया है लखनऊ में। तो इन तमाम चीज़ों पे बातचीत होगी, तो फटाफट चैनल से जुड़ जाइएगा, बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशन और जानकारी प्रॉपर तरीके से मिलती रहे। तो सीधा हम चलते हैं। सबसे पहले आपको ये पिक्चर, ये तस्वीरें जो आपको ये बता रही हैं कि इको गार्डन लखनऊ में जो है एक बार पुनः जो है जो आरक्षण पीड़ित अभ्यर्थी थे जिनको अड़सठ सौ लिस्ट में सम्मिलित किया गया था, उस लिस्ट को रद्द करने के बाद एक बार फिर से धरने पे बैठ गए हैं अभ्यर्थी अपनी बात को मनवाने के लिए और अपनी बात को रखने के लिए। तो धरना प्रदर्शन एक पक्ष के द्वारा जो है शुरू हो चुका है। अब हम वापस से बात करते हैं कि आ, सरल शब्दों में कि मामला कहाँ से और क्या है। देखिए, पहली चीज़ तो ये कह दिया गया कि अड़सठ सौ लिस्ट को रिविजिट किया जाए। रिविजिट का मतलब होता है फिर से उसको जांचा जाए। जब आप जांच करेंगे तो एक चीज़ ये आएगी कि कोई लिस्ट जब बनेगी तो उसमें काफ़ी लोग बाहर भी होंगे, तो उनके लिए ये कह दिया गया कि जो जॉब कर रहे हैं उन्हें बिल्कुल भी छेड़ा नहीं जाएगा, उन्हें निकाला नहीं जाएगा। उनके लिए एक पॉलिसी सरकार बना ले और पॉलिसी के तहत जो है उनको रखा जाए, उन्हें बाहर ना किया जाए। अब बात करते हैं जो भी मित्र अभी जॉब कर रहे हैं, मेरे खुद के साथी और भी साथी जो परेशान हैं, उनके लिए ये कहना चाहिए कि आपको परेशान नहीं होना है। और दूसरी चीज़ ये कि आप अपने पक्ष को अगर माननीय न्यायालय डबल बेंच में रखना भी चाहते हैं तो आप स्वतंत्र हैं, आप लोग उसको रख सकते हैं, अपनी बात वहाँ पे कर सकते हैं। अब अगर बात करते हैं कि नए तरीके से जब सूची बनेगी तो क्या होगा। देखिए, अगर ऐसा होता है, ठीक है, तो बहुत सारी चीज़ें फेरबदल आपको देखने को मिलेगी। अब उसका आधार क्या होगा वो हम आपको बताते हैं। ये जो आपका एक छोटा सा कॉलम था जिसमें आपने देखा कि कोर्ट ने उनहत्तर हज़ार शिक्षकों के चयन सूची रद्द नहीं की, बल्कि आरक्षण के मुताबिक इसे पुनरीक्षित करने का आदेश दिया है। अदालत ने साफ कहा है कि आरक्षण किसी भी हालत में पचास फीसदी से अधिक ना हो। ऐसे में उनहत्तर हज़ार चयनित शिक्षकों की सूची में बदलाव संभव है, कई नौकरियों पर संकट भी हो सकता है। अब देखिए पॉलिसी के लिए क्या कहा है उन्होंने, ये देखिए, न्यायालय ने अड़सठ सौ आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थियों से संबंधित चयन सूची को भी खारिज कर दिया है। उक्त चयन सूची को यह कहते हुए चुनौती दी गई थी कि इसे बिना किसी विज्ञापन के ही जारी कर दिया गया था। न्यायालय ने अपने इस निर्णय में सरकार को यह भी आदेश दिया है कि वह मामले में हस्तक्षेप करते हुए उन अभ्यर्थियों के समायोजन के लिए पॉलिसी बनाए जो वर्तमान सूची में हैं। वह दो वर्षों से काम कर रहे हैं, लेकिन पुनरीक्षित सूची जारी होने पर उन्हें बाहर होने पर बाहर हो सकते हैं। तो उनके लिए जो एक पॉलिसी का जो है वो सिस्टम उन्हें रखना, तो पॉलिसी के तहत जो है उन्होंने काम करने के लिए कहा है। अब देखना यह कि सरकार पे, सरकार का इस पे अगला कदम क्या होगा, कि सरकार किस प्रकार से इस चीज़ों को जो है टेम्पलेट करके किस प्रकार से इस चीज़ को सामने लाती है या फिर डबल बेंच में फिर से इस ऑर्डर को ले जा करके चैलेंज होगा। और एक चीज़ तो क्लियर है, कोई ना कोई पक्ष जो है माननीय डबल बेंच जाएगा इस मामले को लेकर के, जहाँ पे एक मैराथन बहस आपको फिर से देखने को मिलेगी और इस मामले का जो अंततः हल होगा वो आपको माननीय सर्वोच्च न्यायालय से ही देखने को मिलेगा, क्योंकि डबल बेंच से कोई ऑर्डर आएगा फिर वो सर्वोच्च न्यायालय जाएगा, फिर वहीं से चीज़ें जो है वो क्लियर हो पाएंगी। तो कुल मिला जुला के यही चीज़ें हैं कि रिविजिट के साथ बाहर होना है, इसके बाद उस पर पॉलिसी के तहत उन्हें उन्हें बाहर भी नहीं करना, ये तमाम चीज़ें हैं जो आपको आगे आने वाले दिनों में जो है जब सरकार इस पर कोई एक्शन लेगी तो वो चीज़ें आपको क्लियर हो जाएगी। अभी विभाग इस पर पूरी तरीके से मंथन कर रहा है, विभाग उसके तह तक जाएगा, चीज़ें किस प्रकार से होंगी तब जा कर के चीज़ें एग्जैक्ट क्लियर हो जाएंगी। तो मिलते हैं हम और भी जानकारियों के साथ, तब तक के लिए आप सभी साथियों का बहुत बहुत धन्यवाद।